हुआ है सो वेलकम बैक गाइस को आप सब करता हूं और आज हम बात करेंगे इस वीडियो में सिर्फ ऐसी पांच प्रो टिप्स या टिप्स कह लें या मिस्टेक्स कह लें आपके लिए ठीक है बट मैं बोलूं उसको प्रो टिप्स ऐसी प्रो टिप्स जिसके आप ऐसा और यह डवलपर यह जो जबी बीच में इसके माजीन यह वाला गया यह सिर्फ यह पांच टिप्स डिसाइड करती है और आप प्रफेशनल डवलपर बन जाओगे ठीक है तो बस यह डिफ्रेंस होता है क्योंकि वह रुजान रेगुलर्ली आप वह पांच टिप्स फोलो कर करते हैं और आप नहीं करते होगे तो अगरा वह पांच टिप्स फोलो करोगे आपको पर अपने अंदर आप पर फेश्नल डवलपर बन जाओगे तो इस वीडियो में से वह पांच टिप्स बार में बात करता हूं तो गाइस उससे पहले आप लिए चैनल पर नहीं आई है प्लीज में चैनल को सब्सक्राइब कर देना और पहला आइकन भी दबादेना और लाइक टो करी देना एर वीडियो को प्लीज ठीक है तो बात करते हो पांट टिप्स कोंसी है फटक से पहला टिप है ड्राइड डॉंट रिपीट यूर सेल्फ अगर आपको लग रहा है कि एक कोड जो आप लिख रहे हो बारी-बारी आ रहा है कई न कई कैसे मर्जी कॉल हो रहा है वो चीज बारी-बारी लिखनी पड़ लिए उससे अच्छा आप उसको फंक्शन बना लीजी यह क्लास के अंदर मैंतर बनाईए कि आपको नंबर ओफ लाइन बारी-बारी वो ना होता है पहला डॉट रपेट दूसरा रूल है के आई डबल स ठीक है तो यह गाइस के डबल स का मतलब है कीप इट सिंपल स्टूपिड अब बहुत लोग मैंने देख है कि लोग कम जब कोड कर रहे हैं इतना कंप्लेक्स बना देते हैं भूल जाते हैं कोड करते वक्ति यह बहुत असाने से हो जाती है तो गाइस थिंक करो ट्वाइस बिफोर कोड यह भी इसके अंदर में मानता हूं रूट जब आप कोड कर रहे हो ना दस बार पीस बार सोचो लाइन लिखने से पहले कि यह लाइन लिखनी क्यों है क्या इसका कोई ओर efficient solution मिल जाएगा ठीक है number of lines कोड की reduce कर पारो मैं किसी साब से उसको यूज कीजिए तो यह होता है कि इट सिंपल स्टूपिड आप पागल हो अगर आप बारी बारी बड़ा बड़ा चड़ा के लिख रहे हो कोड जो कि दो लाइनों में हो सकता है तो उसको सिंपल लखनी कोशिश करो तीसरा काइस कोड इसको बोलता हूं 4-4-4 एक clean code is greater than clever code जो clean code होता है ना systematic way वह फो चाहे आपका जतना अची clever code लिखा हो आपने क्या अच्छा यह लो घूसा है हो वो clean code की रीस या बराबरी नहीं कर तदा clean code होता है कि सब जितने developed तो जितने डवलपरों के सबसान समझे पाएंगे अगर पकोड क्लीन या अपने इतना इतना इतने में बीच में क्या मैस फ्ला रखाए बीच में तो वह रीड नी होता वह सिर्फ आप ही बता पाते हैं यह था तो मैं मानता हूं और चौथा टीप है और एवड़ीड़े सीट आप कुछ भी करो अगर डवलपर बन रहे हो तो कुछ न कुछ कोड रोज करो से मैंटली गौड करो बैठके अच्छा मैं प्रजेक्ट सोचता हूं इसमें इसमें यह वहगा वहगा इसको मैं कोड यह बनाता हूं आपने क्या होग मैं improvement डाल सकता हूँ या किसको कैसे इप्रोच करना है इसमें चीज को तो यह होता है code everyday का हिस्सा चाहिए आप keyboard से करें computer screen पे चाहिए mentally करें इससे क्या होका आप logic building skill है वो day by day improvement होता है और last but not least जो सबसे ज़्यादा important मानते हूं मैं professional developer बने के लिए commenting गाइस जब आप comment नहीं करते ना code के उपर तो बहुत गंदा लगता है क्यों लगता है उसका एक यह रहता है कि जब आप बड़ी corporate company कई दसबान developer काम कर रहे हो ने एक field पे मिलके तो वो field पे मिलके काम करने का यह असर रहता है कि जब आप काम कर रहे हो ना तो आपको logic जो आपने लिखा continue करने में और यह organization में होता ही होता है जहां पर बहुत बड़े डवलपर बड़े-बड़े पिज़क्त पर काम करते हैं वह दस लेड़ों के बाद पक्का comment करेंगे कमेंटिंग लाइन बाइन करते रहेंगे कि यह कोड किस काम आ रहा है तो यह था फिफ्थ को कमेंटिंग तो गाइस पांच और टिप्स को फोलो करें रेगलर्ली आप में अपने अपने डवलपर प्रफेशनल डवलपर वाला जो गयाप खत्म हो जाएगा और comment box में बताना झालपड़ गाइस